हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो भाई बैंकों में धीरे धीरे आप देखेंगे कि जिस प्रकार से रेगुलेशंस होते हैं, जिस प्रकार के नियम कायदे होते हैं, उनको धीरे धीरे और सख्त किया जा रहा है। और उनको सख्त करने के पीछे एक बड़ा कारण यह भी है कि हम ये चाहते हैं कि हमारे बैंकिंग सिस्टम में जो अनअकाउंटेड कैश है, अनअकाउंटेड कैश मतलब ऐसा धन, ऐसा कैश जो किसका है इसके बारे में हमें कोई खास जानकारी नहीं है। तो हम जो है धीरे धीरे ये चाहते हैं कि अनअकाउंटेड कैश की जो संस्कृति है भारत में ये समाप्त हो जाए या फिर कम हो जाए। समाप्त तो खैर नहीं हो सकती, लेकिन ये कम से कम कम हो जाए। तो इसके लिए सरकार जो है वो पिछले काफी समय से बहुत सारे प्रयास कर रही है। जैसे डिमोनेटाइजेशन का प्रयास आपने देखा होगा, डिजिटल इकोनॉमी को प्रमोट करने के लिए सरकार बहुत काम कर रही है, यूपीआई इत्यादि आया है जिसने वास्तविकता में कैश के प्रयोग को काफी घटाया है। और अब जो है सरकार आरबीआई, आरबी सरकार नहीं माफ कीजिएगा, आरबीआई एक ऐसा नियम लेकर आई है कि बैंकों के अंदर आप कैश जमा करेंगे या कैश निकालेंगे, अगर आप ऐसा कुछ भी करते हैं तो उसके लिए भी नियमों को थोड़ा सा सख्त किया गया है, जिसको हम कहते हैं बैंक के अंदर कैश पे इन या पे आउट। पे आउट मतलब पैसा बैंक से निकालना और पे इन मतलब बैंकों में कैश जमा करना। इसके नियमों को थोड़ा सा सख्त किया गया है ताकि वो पैसा किसका है, कहां से आ रहा है, उसके बारे में जानकारी उपलब्ध रहे। ये क्या सख्ती की गई है, क्या नया नियम बनाया गया है, ये मैं आपको बताऊंगा अगले पांच मिनट में। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है, हमारा प्रतिज्ञा बैच, वो शुरू हो रहा है 27 तारीख शाम 6 बजे से। तो भाई इसमें आपको रोज 3 घंटे की लाइव क्लास मिलेगी, मेंटोरशिप मिलेगी, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, प्री और मेंस के मेंस के क्वेश्चंस का आपको डेली फीडबैक मिलेगा। इसके अलावा जो है आपको प्री मेंस की टेस्ट सीरीज मिलेगी, 18 किताबें आपके घर पहुंचेंगी। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको हम एक तो पूरी फीस रिफंड कर देंगे और दूसरा आपको हम दिल्ली बुलाएंगे, आपका रहना खाना पढ़ना सब इसी खर्चे के अंदर समावेशित होगा। तो आज ही एजे लाइव कोड लगाइए और सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे रुपए देकर इस बैच से जुड़ जाइए। याद रखिए प्री क्वालिफाई करेंगे तो फीस रिफंड हो जाएगी। और दूसरी बड़ी बात, ये वाला बैच जो हो रहा है शुरू, ये हिंदी माध्यम में अमृत उपाध्याय सर शुरू कर रहे हैं पॉलिटी के साथ। तो आप सभी निश्चित तौर पे अमृत उपाध्याय सर को जानते होंगे, जो हमारे यहां पॉलिटी पढ़ाते हैं, हमारे हिंदी सेक्शन के हेड हैं, आप उसको जानते हैं। तो भाई आप उनको जानते हैं किस प्रकार से आप सभी, मतलब बहुत ज्यादा मांग आती थी उनके पॉलिटी के लेक्चर्स के बैचेस में, तो आखिरकार वो इस बैच में पॉलिटी लेकर आ रहे हैं। तो इसका लाभ उठाइए, एजे लाइव कोड लगाकर आज ही जुड़ जाइए और उनसे पॉलिटी पढ़ने का अवसर प्राप्त कीजिए। चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई, तो आरबीआई ने अपने नियमों में क्या परिवर्तन किया है कि सबसे पहले देखिए, एक तो क्या होता है कि पे, आपका जो होता है पे आउट क्या होता है, सबसे पहले पे आउट समझते हैं। ये रंग साफ दिख रहा है क्या, बदल देता हूं, ओके हाँ। पे आउट क्या चीज होती है, ब्लैक कर देते हैं, चलिए हाँ। पे आउट क्या चीज होती है भाई? पे आउट जो होता है, एक तो वो तरीका है कि आपने पैसा बैंक से निकाला लेकिन किसी बैंक अकाउंट में दिया। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है, जैसे आप अगर कोर्स खरीदते हैं तो कई बार आप एनईएफटी करते हैं या यूपीआई इत्यादि के माध्यम से ट्रांसफर करते हैं। पे आउट का मतलब क्या है, अकाउंट से पैसा निकालना, वो किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा जिसके पास अकाउंट नहीं है, यानी कि अकाउंट से मतलब जैसे बियरर्स चेक होता है ना कि मैंने आपको बियरर चेक दे दिया मान लीजिए पचास हजार रुपए का, दस हजार रुपए का, तो कोई ऐसा व्यक्ति बैंक गया जो पैसे को निकाल के किसी बैंक में नहीं डाल रहा है, वो बस बैंक में जाके वो पैसा देकर या पर्ची बनाकर वो कैश ले रहा है। तो अकाउंट से पैसा निकालना किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा जिसका अकाउंट ना हो, किस व्यक्ति द्वारा, जिसका अकाउंट नहीं है। तो आप जो गए बैंक से आपने पैसा निकाला, तो ये जो प्रक्रिया है, तो ऐसी प्रक्रिया में क्या किया जाएगा कि भाई अब इसमें बैंक क्या करेगा कि अब तक क्या होता था, अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति का बैंक में अकाउंट है, उसने मुझे एक पर्ची दी और बोला पर्ची भर के दे दी, साइन करके दे दिया या चेक बना के दे दिया, तो मैं बियरर्स चेक जो होता है वो लेकर मैं जाकर बैंक से कैश ले सकता था, मुझे बैंक को अपने बारे में कुछ भी बताने की जरूरत नहीं थी। अब तक यह था कि जिसके पास वो पर्ची है, बियरर्स चेक है, वो जाके बैंक में वो चेक देगा और पैसा कैश लेके निकल जाएगा, उसे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं थी। लेकिन अब आरबीआई ने क्या नियम बनाया है कि इस व्यक्ति का भी नाम और पता जो है बैंक लेगा, नाम और पता जो है वो रजिस्टर किया जाएगा। तो अगर आप बैंक से कैश निकालते हैं और वो किसी अकाउंट में नहीं डालते, नकद लेकर आप जा रहे हैं, तो बैंक जो है अब आपसे आपका नाम और पता जो है उसकी एंट्री करवाएगा, आपके नाम और पते का रिकॉर्ड जो है वो बैंक करेगा। ये बात क्लियर हो गया। तो ये सिंपल सी बात है, बेसिकली पैसा कौन लेके जा रहा है। देखिए आइडिया वही होता है कि कैश का ट्रेल होना चाहिए, हमको पता होना चाहिए कि नकदी जो आ जा रही है वो किधर जा रही है, कहां से आई कहां को जाएगी, ये हमको अंदाजा होना चाहिए। तो भाई इसके लिए अब आपका नाम पता जो है वो बैंक में आपको रजिस्टर कराना पड़ेगा। ये तो हो गया पे आउट की बात। अब अगर मैं बात करूं पे इन की, कि अब अगर आप जाकर बैंक में, भैया आप ये भी तो करते थे ना कि आप एक नोट की गड्डी लेके बैंक पहुंच गए और बोले कि भैया इस अकाउंट में जमा कर दो, अब तक ये भी आप कर सकते थे। आप जाओ, वो कैश जमा करने वाली पर्ची भरो और अपना वो नोट बैंक को दे दो, आप जो है कैश बैंक को दे दो, बैंक जमा कर लेगा। ठीक है, अब तक उस पर हालांकि मुद्रा की सीमा थी कि उस बैंक में मेरे ख्याल से पच्चीस हजार रुपए की सीमा है कि आप उतना ही करोगे। लेकिन अब क्या है, जो व्यक्ति इस पैसे को जमा कर रहा है, जमा करते हुए उसका वेरीफाइड फोन नंबर, वेरीफाइड फोन नंबर मतलब उस व्यक्ति से उसका फोन नंबर लिया जाएगा और बैंक वेरीफाई करेगा कि यह नंबर काम कर रहा है कि नहीं और उसी का है या नहीं। यह पैसा बैंक तभी स्वीकार करेगा। ठीक है, आप अगर गए तो बैंक वाला आपको हो सकता है आपके फोन पे घंटी देकर रिंग करके कंफर्म करे कि यह नंबर आपका ही है, उसका वेरीफाइड फोन नंबर देखा जाएगा। इसके अलावा किसी एक सरकारी आईडी की कॉपी आपसे ली जाएगी, ये याद रखिएगा। अब अगर आप कैश जमा करने जाएंगे तो किसी एक सरकारी आईडी की कॉपी जिसको आपको सेल्फ अटेस्ट करना पड़ेगा, स्वप्रमाणित उसे आपको करना पड़ेगा, अपने ही हस्ताक्षर उस पर करने पड़ेंगे, तो ये एक सरकारी आईडी की कॉपी भी आपको देनी पड़ेगी। अब आप ऐसे ही बैंक में जाकर नकद जमा नहीं कर सकते। अब आपको अपना एक तो फोन नंबर वेरीफाई कराना पड़ेगा और एक आपको जो है एक अपनी आईडी की कॉपी जो है सेल्फ अटेस्ट करके देनी पड़ेगी। इसके साथ आरबीआई ने यह भी कहा है कि पे इन के टाइम पर एक और लेवल का ऑथेंटिफिकेशन होगा। अब वो ओटीपी वगैरह से होगा या कैसे होगा ये अभी आरबीआई ने स्पष्ट नहीं किया है, इस पर अभी नियम आएगा तो जब आएगा तब मैं आपको बता दूंगा। एक और लेवल का ऑथेंटिफिकेशन होगा कि वो किसी ओटीपी के जरिए होगा, मेरे ख्याल से ओटीपी के जरिए ही होगा, और कैसे हो सकता है। तो वो जो है ये एक प्रक्रिया एक स्थापित की जाएगी, तो ये यहां पर किया जाएगा। इसके अलावा बैंक भी जो है ये जो डेटा व्यक्ति का इकट्ठा हो रहा है, जब बैंक अपना एनईएफटी और आईएमपीएस इत्यादि के आंकड़े इकट्ठे करता है उसमें इस डेटा को भी प्रदर्शित करेगा। तो आइडिया यही है कि कैश का फ्लो जो अर्थव्यवस्था में हो रहा है वो कौन कर रहा है, उसकी पहचान जो है बैंक के पास होनी जरूरी है, ताकि जो अनअकाउंटेड कैश है जिसके बारे में हम जानते ही नहीं कि पता नहीं किसका कैश है, पता नहीं कौन जमा कर गया, पता नहीं कौन निकाल के लेकर जा रहा है, इस पर रोक लग सके। याद रखिएगा ये जो नियम है ये 1 नवंबर 2024 से लागू होंगे। इतना समय इसलिए दिया गया है कि भाई निश्चित तौर पे बैंकों को भी व्यवस्था बनानी पड़ेगी, ग्राहकों को सूचित करना पड़ेगा, तो 1 नवंबर 2024 से ये नियम जो है वो लागू हो जाएंगे। और लक्ष्य इसका वही है कि देश में काले धन का जो प्रादुर्भाव है, जो कैश में ट्रांजैक्शंस इत्यादि होते हैं, उन पर नकेल कसना, उन पर लगाम लगाना इनका लक्ष्य है। इसमें आगे जो भी होगा वो आपको मैं सबसे पहले बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए इतना ही। जाते जाते आपको एक बार फिर बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है प्रतिज्ञा बैच 27 तारीख से अमृत उपाध्याय सर के साथ शुरू हो रहा है शाम 6 बजे। एजे लाइव कोड लगा के सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में उसमें आज ही जुड़ जाइए। प्रतिज्ञा बैच है, प्री क्वालिफाई करोगे सारी फीस वापस मिल जाएगी और आपकी तैयारी एकदम निःशुल्क हो जाएगी। तो आज ही इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.